नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, इन दिनों मानसून का सीज़न शुरू हो गया है और हमें अपने garden में कई सारे काम करने होते हैं। उनमें से कुछ काम तो मैंने कर लिए हैं और कुछ काम अभी भी बाकी हैं। उनमें से एक काम ये spiderplant की केयर करना है और इन इनका गमला भर गया है और इनको डिवाइड करना है। तो आज इसी वर्क के साथ मैं इस वीडियो में आई हूँ। उम्मीद है कि आपको ये भी मेरी वीडियो अच्छी लगे लगेगी। अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी अब और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी। कमेंट में लिखना ना भूलिएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो ये है spiderplant की वीडियो जिसमें मेरे गमलों को भर दिया है और इसी को मैं डिवाइड करके दिखलाऊंगी कि कैसे आप डिवाइड कर सकते हैं और कई सारे पौधे बना सकते हैं। ये spiderplant का जो स्पाइक्स है वो निकल निकल कर बाहर बाहर की तरफ निकलता है और देखने में बिल्कुल ही ये स्पाइडर के जैसा लगता है। और इनके एंड में बेबीज़ होती हैं और इन बेबीज़ को आप अगर लगा लें तो बड़े आराम से एक नया पौधा भी बन सकता है और हमारे garden को एलिगेंट लुक दे सकता है। तो आइए वीडियो को शुरू करें। फ्रेंड, spiderplant एक ऐसा पौधा है जो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और इसकी लटकती हुई जो पप्स हैं वो देख देख कर तो और भी मन खुश हो जाता है और इसी के कारण इसका नाम spiderplant रखा गया। और इन्हीं में छोटे-छोटे फूल इन दिनों आते हैं, वो और भी आकर्षक लगते हैं और धीरे-धीरे ये पौधा बूशी हो जाता है और हमें अब ज़रूरत होती है इनको डिवाइड करने की। तो, तो आइए हम इस पौधे को डिवाइड करके दिखलाएं कि कैसे हम इनको डिवाइड करें और क्या-क्या सावधानियां हमें डिवाइड करने के दौरान बरतनी चाहिए ताकि हमारा पौधा बहुत ही खूबसूरती से चले और फिर से काफ़ी अच्छी ग्रोथ पकड़ ले। तो देखिए ये है मेरा गमला जो कि रूट बाउंड हो गया है दोस्तों और कई सारे राइजोम्स बनाते हैं ये स्पाइडर के प्लांट जिसमें पानी भरे होते हैं दोस्तों, इसलिए spiderplant को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर इनको नहीं भी पानी पटाएं तो ये इसी राइजोम के पानी से काम चला लेते हैं। अगर ज़्यादा पानी इनको दिया जाए तो ये ख़राब होते होने लगते हैं और अंत में मर जाते हैं। तो देखिए मेरा कितना सारा प्लांट बन गया है एक पौधे से, तीन चार प्लांट इसमें बन सकते हैं दोस्तों। तो इन्हीं को मैं डिवाइड करने करूँगी और सारी मिट्टी मैं इसकी इनके जड़ों की हटा दी हूँ। देखिए जब जब तक मिट्टी नहीं हटाइएगा ये आसानी से डिवाइड नहीं होंगे। और जितने भी गले सड़े पत्ते हैं उनको भी हटा लें, सूखे पत्ते। और देखिए एक एक पौधे को मैं कैसे निकालूँगी और बड़ी आसानी से ये निकल जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं और कई सारे पौधे हम अपने garden के लिए बना सकते हैं। ये देखिए, केवल जड़ें जो है एक दूसरे से अटैच होती हैं, बाकी इनको स्टेम से कोई लेना देना नहीं है। ये देखिए कितनी आराम से ये निकल गया। और इसके साथ ही इसके पप्स भी, जो spiderplant के पप्स निकलते हैं, सभी में हम इन दिनों पप्स निकलते रहते हैं और स्पाइक निकलते रहते हैं, जिनमें छोटे छोटे बेबीज बनते हैं। और ये देखिए एक और पौधा निकल गया। इस तरह से बड़े आराम से आप डिवाइड कर सकते हैं। ये दो पौधे को मैं एक ही जगह रहने दूंगी और एक ही गमले में लगाऊंगी, क्योंकि थोड़ा बुशी पौधा ज़्यादा सुंदर लगता है। ये देखिए, अब मिट्टी की बात करें तो इनमें सैंडी सॉइल इनको पसंद है, जो कि मैंने पहले से भी इनको प्रोवाइड कर रखा था और बड़े आराम से चल रहे थे दोस्तों, क्योंकि इनमें पानी नहीं रुकना चाहिए। ज़रा सा भी पानी रुकेगा तो ये पौधा मर जाएगा। तो पहले वाली मिट्टी में ही मैं इसको लगाऊंगी, क्योंकि बहुत दिन दिन नहीं हुए हैं इनको लगाए हुए, करीब करीब छः महीने ही हुए हैं। तो ये सैंडी सॉइल है और इसमें मैं दो मुट्ठी बर्मी कंपोस्ट मिला रही हूँ दोस्तों। इन दिनों सभी पौधों में खाद देना बहुत ही अच्छा होता है। और एक मुट्ठी मैं नीम खली की लूँगी, क्योंकि ये दोनों काम करता है, ये फर्टिलाइज़र का भी काम करता है और फंगिसाइड का भी काम करता है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी इसमें होते हैं कई सारे। और थोड़े एक चम्मच, आधा चम्मच के करीब मैंने साफ फंगिसाइड मिलाया है। इस तरह की मिट्टी मैंने बनाई है। सैंडी सैंड तो उसमें पहले से मिला हुआ था, लगभग फिफ्टी परसेंट सैंड इसमें मिला हुआ दोस्तों और फिफ्टी परसेंट garden सॉइल। और चूँकि फर्टिलाइज़र पौधे हैं जो उपयोग में ले आते हैं, फर्टिलाइज़र से पौधे की ग्रोथ होती है, तो फर्टिलाइज़र मिलाना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि छोटे-छोटे पॉट में अगर हम फर्टिलाइज़र नहीं मिलाएं तो इनका चलना मुश्किल हो जाता है और ग्रोथ अच्छी नहीं होती है। तो इस तरह से सैंडी सॉइल है और गमले में नीचे मैंने होल में गमले मिट्टी के टुकड़े रख दिए हैं, गमले के टूटे हुए टुकड़े, और और उसमें मैं आधा से ज़्यादा फील करूँगी, क्योंकि इसका इसका जड़ बहुत नीचे नहीं जाना चाहिए और पौधा पौधे का जो क्राउन है वो ऊपर मिट्टी के ऊपर होना चाहिए। अगर क्राउन दब गया तो ये पौधा हंड्रेड परसेंट मर जाएगा। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ मैंने मिट्टी भर ली है और एक इंच गमला खाली रखें दोस्तों पानी के लिए, नहीं तो मिट्टी बह बह के पूरा घर गंदा कर देती है। तो इस तरह से देखिए क्राउन पार्ट को मैंने ऊपर रखा है और सारे सारे पार्ट को मैंने दबा दिया है नीचे इस तरह से। इसी तरह से दो पौधों को मैं और लगाऊंगी जो छोटे-छोटे गमलों में। फिर मैं इसके हैंगिंग बास्केट भी बनाऊंगी।
हैंगिंग बास्केट में ये पौधा बहुत ही खूबसूरत लगता है और लटकती हुई जो झूलती हुई इनकी स्पाइक्स हैं और बेबीज़ हैं, वो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसीलिए ये स्पाइडर जैसा दिखता है और spiderplant इसका नाम होता है। पत्तियों में वेरिएशन के हिसाब से दो तरह का ये पौधा हो जाता है। एक है वाइट लाइनिंग की साइड साइड में होती है और बीच में ग्रीन कलर होता है और एक में बीच में वाइट होता है और साइड साइड में ग्रीन लाइनिंग होती है। ये दो तरह का होता है दोस्तों। तो इस तरह से दो प्लास्टिक के गमले मैंने पाँच छः इंच की ली हूँ और इसी में अभी लगाऊँगी, चूँकि पौधा सिंगल है तो बड़े आराम से चल जाएगा दोस्तों। उसके बाद मैं देखती हूँ क्या कर सकती हूँ। उसका जो जिसमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी इस प्लांट की, वो मैं करूँगी। उसके बाद इसकी बेबी से मैं प्लांट बनाने की कोशिश भी करूँगी इस इस मानसून में, क्योंकि थोड़ी बेबी अगर बड़ी हो जाए तो बड़े आराम से ये नया पौधा बन जाता है। तो इसी तरह की कुछ टिप्स हैं spiderplant के लिए और spiderplant लगाना बहुत ही आसान है। पहले मैं नहीं समझती थी तो कई सारे पौधे मैंने भी मारे हैं, लेकिन जैसे ही मैं इस पौधे को समझ गई तो मैं बड़े आराम से इस पौधे को लगा सकती हूँ और इसको आराम से डिवाइड कर सकती हूँ और कई सारे पौधे बना सकती हूँ। तो इस तरह से एक और गमला मेरा तैयार हो गया दोस्तों, देखते ही देखते। और ये देखिए क्राउन पार्ट इसका भी ऊपर है। और इस तरह से आप भी अगर आपका भी spiderplant काफ़ी बुशी हो गया है और उसको भी डिवाइड करने की ज़रूरत है, अलग-अलग पौधे बनाने की ज़रूरत है, तो इन टिप्स को फॉलो करके आप भी अपने spiderplant को डिवाइड करके कई सारे पौधे बना सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में या छोटे-छोटे पॉट में लगाकर अपने घरों में रख सक-, रख सकते हैं और डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये, ये पौधा ऐसा है कि सभी की नज़रों में बस जाता है, क्योंकि स्पा-, स्पाइस, इसके स्पाइक्स जो निकलते हैं उसमें बेबी प्लांट होते हैं और बिल्कुल झुम-, झुमके के जैसा ये लगता है। तो आप भी इस पौधे को ज़रूर लगाएं और अपने garden को सजाएं और फिर वाटरिंग भी इसको करें। देखिए मैंने वाटरिंग भी की है और इसको छाया में रखें दोस्तों, शेड में रखें काफ़ी करीब करीब एक सप्ताह तक। उसके बाद ही इसको सेमी शेड प्रोवाइड करें। इसको कभी भी फुल सन नहीं चाहिए, इसको सेमी शेड ही चाहिए। ज़्यादा धूप में इसकी पत्तियां जलने लगती हैं और पौधा भी धीरे-धीरे सूख जाता है। हमारे यहाँ इस बार इतनी गर्मी हुई है कि सारे पौधों का हालत ख़राब है। सारे पौधे, पौधों में पत्तियों में जल जलने की जो अवशेष है वो अभी भी बाकी है। देखिए कई टिप्स सारे जल गए हैं और देखिए सभी में पप्स निकल रहे हैं, किसी में निकल रहे हैं, किसी में निकल चुके हैं। तो इस तरह से आप भी अपने spiderplant का ख्याल रखिए और नए नए पौधे बनाइए। उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी, बेल आइकन को नोटिफिक नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि नई वीडियो को नोटिफिकेशन उसी से मिलेगी। और अपने gardening पसंद करने वाले दोस्तों के साथ खूब सारा शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी जानकारी मिलनी चाहिए। तो मिलती हो एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, okay bye bye my friends, thanks for watching, happy gardening, okay take care.